हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? आशा है कि आप लोग अच्छे होंगे। फिर से एक नई वीडियो में आप लोगों का स्वागत है, जो आप लोगों को दिखाने वाले हैं आज LED के बारे में।
दोस्तों देखिए, आज मेरे पास एक LED आया है जो आप लोगों के बीच रखना चाह रहे हैं, क्योंकि एक छोटा सा गलती था जिसके कारण हमारे पास लाना पड़ा इनको। तो दोस्तों आज चलिए बताते हैं, वीडियो को लास्ट तक बने रहें, क्या छोटा सा गलती है। देखिए दोस्तों, ये LED इक्कीस इंच का है और ये हुआ क्या है दोस्तों, इसमें लाइट में लगा हुआ था, लाइन दिए हुए दिए हुए था, तो फिर हाई वोल्टेज आया और इसका सिस्टम ख़राब हो गया। फिर मेरे पास है, चलिए हम लाइन देकर देखते हैं कि लाइट इसमें आ रहा है कि नहीं आ रहा है। देखिए दोस्तों, हमने तो लाइट दे दिया है, तो देखिए दोस्तों लाइट नहीं आ रहा है यहाँ पे। ठीक है दोस्तों, तो फिर अब क्या करेंगे दोस्तों, इसको फिर रिटर्न निकालेंगे ब्लॉक और इसको खोल कर देखेंगे कि अंदर क्या हुआ है। ठीक है दोस्तों, चलिए खोल के देखते हैं। देखिए दोस्तों, ये तो ऊपर का खुला हुआ है और इसको, इसमें दो बोर्ड रहता है, एक एक पावर बोर्ड और एक प्रोग्रामिंग बोर्ड होता है, जिसमें पावर बोर्ड का काम रहता है एसी को डीसी में कन्वर्ट करने का, और प्रोग्रामिंग का मतलब होता है कि सिस्टम कैसे चलता है। चलिए दोस्तों आगे देखता हूँ कि इसमें क्या हुआ है। तो देखिए दोस्तों, इसमें आप लोगों को लाइव दिखा बनाकर दिखाऊंगा कि फिर कैसे चल चलेगा ये, और देखिए सब आपके सामने ही होगा।
आखिर ये प्रॉब्लम शुरू क्यों होता है दोस्तों? इसको लाइट में लगाकर छोड़ देने के बाद हाई वोल्टेज आता है तो प्रॉब्लम खड़ा हो जाता है, इसीलिए आप सतर्क रहें।
ये डिस्प्ले हुआ, डिस्प्ले को हटा दिए। देखिए ये पावर बोर्ड है जो एसी को लेता है और डीसी में कन्वर्ट करता है। ये प्रोग्रामिंग बोर्ड है, सामने जो दिखाई दे रहा है ये पावर बोर्ड है। देखिए दोस्तों, यहाँ दिखाई दे दिया, दिखाई दिया दोस्तों, यहाँ एक आईसी है जो जला हुआ है।
दोस्तों अगर आप लोग भी चाहते हैं ऐसा हमारे घर में ना हो तो फिर एक स्टेबलाइज़र का ज़रूर उपयोग करें, जो एक यंत्र होता है।
दोस्तों देख लिए आप लोग, एक आईसी जला हुआ, उसके साथ कंडीशनर भी जला होगा और छोटा छोटा पार्ट्स रहता है वो भी जला होगा। तो देखते हैं उस बोर्ड को नहीं चेंज करके एक दूसरा नियम लगाते हैं, शायद उससे अगर सक्सेस हो जाता है तो फिर बना के दे दिया जाएगा।
देखिए दोस्तों, तो भी सिस्टम लगा दिया गया है जो 12 वोल्ट डीसी डायरेक्ट इसको लाइन दी।
एक 12 वोल्ट का चार्जर आता है, ठीक है दोस्तों, जो आउटपुट बारह बारह पॉइंट जीरो वोल्ट देता है। उसको लगा के देख रहा हूँ। देखिए दोस्तों लगा दिया हमने, देखिए लाइट भी आ गया दोस्तों, देखिए देखिए लाइट आ गया और चालू भी हो गया। देखिए दोस्तों क्या बात है। और कस्टमर को कम खर्च में मतलब सामान।
देखिए दोस्तों ये अब चालू हो गया, इसमें पिक्चर चलना शुरू हो जाएगा। तो दोस्तों लास्ट तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, और वीडियो अच्छा लगा हो तो शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद दोस्तों।
वीडियो कैसा लगा ये कमेंट करना ना भूलें।